नमस्कार, मैं हिमांशु बरमोला और आप देख रहे हैं BHBC News. पेश है अब तक के समाचार, लेकिन नजर डालते हैं इस वक्त की बड़ी सुर्खियों पर। भाजपा का आज अड़तीसवां स्थापना दिवस। स्थापना दिवस के मौके पर जनसभा को संबोधित करेंगे पार्टी अध्यक्ष। सीआईएसएफ ने लोगों के खिलाफ की कार्रवाई, तीन माह में 670 लोगों के खिलाफ कार्रवाई हुई। दिल्ली में चार लाख फर्जी राशन कार्ड मिले, तीन वर्षों में 20 लाख लोगों का राशन कार्ड डकार गई सरकार। सुप्रीम कोर्ट में अयोध्या मामले में सुनवाई आज, बत्तीस हस्तक्षेप याचिका को खारिज कर दिया था पहले सुप्रीम कोर्ट ने। संसद में लगातार हंगामा, हंगामे के चलते आज भी कामकाज न होने के आसार। अब खबरें विस्तार से। प्रधानमंत्री narendra modi शुक्रवार को भाजपा के अड़तीसवें स्थापना दिवस पर पांच लोकसभा सीटों के लिए पार्टी कार्यकर्ताओं और पार्टी के सात सौ चौंतीस जिला इकाइयों के अध्यक्षों से मिलेंगे। भाजपा ने गुरुवार को एक बयान में यह जानकारी दी। पीएम modi अपने ऐप के जरिए वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से इन कार्यकर्ताओं और अध्यक्षों से रूबरू होंगे। पार्टी अध्यक्ष अमित शाह पार्टी के स्थापना दिवस के मौके पर एक जनसभा को संबोधित करेंगे। पार्टी के अड़तीसवें स्थापना दिवस पर अपनी ताकत की झलक दिखाकर पार्टी के एक शीर्ष पदाधिकारी ने इस बात की जानकारी दी। राजधानी में पब्लिक ट्रांसपोर्ट के रूप में मेट्रो को महिलाओं के लिए सबसे सुरक्षित माना जाता है। मेट्रो ने महिलाओं की सुरक्षा के लिए विशेष इंतजाम किए हुए हैं। खासकर महिलाओं के लिए एक कोच भी रिजर्व है। बावजूद इसके मनचलों का आतंक कम नहीं हुआ। आंकड़े बताते हैं कि पुरुष यात्री महिला आरक्षित कोच में घुस जाते हैं। सीआईएसएफ ऐसे मनचलों के खिलाफ कार्रवाई करती है। सीआईएसएफ ने इस वर्ष तीन माह में 670 लोगों के खिलाफ कार्रवाई कर इन्हें पुलिस के हवाले किया है, जबकि 90 लोगों का चालान किया है। पीएनबी लोन घोटाले में वांछित नीरव modi हांगकांग में है। विदेश मंत्रालय ने हांगकांग प्रशासन से उसकी अंतरिम गिरफ्तारी का अनुरोध किया है। विदेश राज्य मंत्री वीके सिंह ने गुरुवार को राज्यसभा में एक प्रश्न के लिखित उत्तर में बताया, मंत्रालय ने चीनी जातिवादी गणराज्य की हांगकांग विशेष प्रशासनिक क्षेत्र की सरकार से नीरव दीपक की अंतरिम गिरफ्तारी का अनुरोध किया है। इस संबंध में 23 मार्च 2018 को अनुरोध पत्र उन्हें सौंप दिया गया। वीके सिंह ने बताया कि भारतीय विदेश मंत्रालय ने पहले ही नीरव modi और मेहुल चौकसी के पासपोर्ट निलंबित कर दिए थे। दिल्ली के पूर्व मंत्री कपिल मिश्र का दावा है कि दिल्ली में चार लाख फर्जी राशन कार्ड मिले हैं। उनका कहना है कि चार लाख का मतलब 20 लाख परिवार। पूर्व मंत्री का दावा है कि इसका मतलब लगभग 20 लाख लोगों का राशन दिल्ली सरकार डकार गई। उनका कहना है कि कैग की रिपोर्ट पर भरोसा किया जाए तो प्रत्येक महीने डेढ़ सौ करोड़ रुपए का राशन गायब हो रहा था। एक साल में करीब 1800 करोड़ रुपए का घोटाला किया गया है। पूर्व मंत्री का दावा है कि तीन वर्षों का लेखा जोखा निकाला जाए तो करीब चौवन सौ करोड़ रुपए का घोटाला हुआ है।
सुप्रीम कोर्ट में आज सदियों पुराने राम जन्मभूमि विवाद मामले की सुनवाई जारी रहेगी। सुप्रीम कोर्ट इस मामले में 2010 के इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले को चुनौती देते हुए दायर किए गए तेरह अपील पर सुनवाई करेगी। इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने अयोध्या में विवादित स्थल के तीन तरह के विभाजन को अनिवार्य किए जाने का फैसला सुनाया था। शीर्ष कोर्ट ने इससे पहले बत्तीस हस्तक्षेप याचिकाओं को खारिज कर दिया था। इसमें श्याम बेनेगल, अपर्णा सेन और तिस्ता सेतलवाद की याचिका भी शामिल थी। संसद के बजट सत्र के दूसरे चरण में गुरुवार को लगातार 21वें दिन एक बार फिर हंगामा हुआ और कोई कामकाज नहीं हुआ। हालाँकि एनडीए और भाजपा के सभी सांसदों ने बुधवार को ही यह ऐलान कर दिया था कि संसद नहीं चलेगी तो नो वर्क नो पेंशन की तर्ज पर सांसद वेतन नहीं लेंगे। भाजपा एनडीए सांसदों के इस ऐलान का विपक्ष पर कोई असर नहीं दिखाई दिया। केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग तथा नागरिक उड्डयन मंत्री सुरेश प्रभु ने बृहस्पतिवार को दो दिवसीय ग्लोबल लॉजिस्टिक समिट में कहा कि अगले कुछ वर्ष में देश में छप्पन नए हवाई अड्डे काम करना शुरू कर देंगे। उन्होंने कहा कि व्यापार का दोहन करने तथा घरेलू और वैश्विक अर्थव्यवस्था दोनों का अधिक से अधिक तथा तेजी से एकीकरण करने को लेकर भारत जैसे देश के लिए दक्ष लॉजिस्टिक तंत्र बेहद महत्वपूर्ण है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए अगले कुछ वर्षों में छप्पन नए हवाई अड्डे काम करना शुरू कर देंगे। नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली पद संभालने के बाद पहली बार यात्रा पर शुक्रवार को भारत आएँगे। इस यात्रा के दौरान वह दोनों देशों के बीच संबंधों को मजबूत बनाने के लिए देश के शीर्ष नेतृत्व के साथ बातचीत करेंगे। ओली अपनी पत्नी राधिका शाक्या के साथ शुक्रवार की सुबह पहुँचेंगे। रिपोर्ट्स के मुताबिक बाद में एक कारोबारी लंच कार्यक्रम में शामिल होंगे। वहीं शनिवार शाम को शिष्टमंडल स्तर की वार्ता से पहले वह प्रधानमंत्री narendra modi से मुलाकात करेंगे। अपनी यात्रा के पहले दिन वे दिल्ली में रहने वाले नेपाली समुदाय के लोगों से भी मिलेंगे। बॉलीवुड स्टार सलमान खान काले हिरण के शिकार मामले में हिट एंड रन नहीं कर सके। गुरुवार को जोधपुर की अदालत ने 20 साल पहले दो काले हिरणों के शिकार का दोषी पाते हुए उन्हें पाँच साल की कैद और दस हजार रुपये जुर्माने की सुनवाई दी। आपको बता दें कि उन्हें सजा तीन साल से ज़्यादा मिली है, इसलिए जमानत के लिए अर्जी सत्र अदालत में लगाई गई है, लेकिन तत्काल सुनवाई नहीं हो पाई। शुक्रवार को हुई सुनवाई में कोर्ट ने फैसला एक दिन और टाल दिया। जमानत मिलने तक उन्हें जेल में रहना होगा। गोल्ड कोस्ट में करारा स्टेडियम में चल रहे इक्कीसवें कॉमनवेल्थ गेम में भारतीय वेटलिफ्टर संजीता चानू ने गोल्ड मेडल जीतकर इतिहास रच दिया। संजीता ने तिरपन किलोग्राम की कैटेगरी में स्वर्ण पदक जीता है। उन्होंने स्नैच राउंड में पहले प्रयास में इक्यासी किलोग्राम का वजन उठाया, दूसरे प्रयास में तिरासी किलोग्राम, जबकि तीसरे प्रयास में संजीता ने चौरासी किलोग्राम का वजन उठाकर कॉमनवेल्थ गेम्स का नया रिकॉर्ड बना दिया है। तिरपन किलोग्राम की कैटेगरी में स्नैच में यह अब तक का सबसे अधिक वजन है। इस बुलेटिन में इतना ही। देखते रहिए BHBC News. नमस्कार।